दोस्तों इंडियन मार्केट की सबसे अफोर्डबल ट्विन सिलिंडर बाइक रॉयल एंफिल्ड इंटर्सेप्टर 650 का अब इस साल 2021 में कई सारे नए कलर्स लॉंच हो चुका है अब दोस्तों इहाँ पर आपको मैं एक बात बता दू कि लगभग यहाँ पर पांच नए नए कलर्स इंटर्सेप्टर और GT 650 में लॉंच होआ है और आज मैं आप लोगों को यह संसेट स्ट्रिप कलर दिखाऊंगा जिसमें कि आप दोस्तों देख पाएंगी कि टैंक जो है यहाँ पर रेड और ब्लैक कलर की यहाँ पर डॉल टोन टैंक दिया गया है अब सिर्फ यहाँ पर कलर्स चेंजेस के अलावा आपको और कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों जो टायर्स की यहाँ पर रिम से यह ब्लैकेंड डाउट किया गया है गारी के साथ मैच करके तो यहाँ पर कोई भी मेकानिकल चेंजेस आपको नहीं दिखेगा सिर्फ यहाँ पर आपको कलर में ही चेंजेस देखने को मिलेगा जो कि एक नया लुक इस गाड़ी को देता है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे था बेंगल राइडर यूट्यूब चैनल मैं होंका होस्ट आरजित और मैंने ये वीडियो शूट किया है शार दिस्टिब्यूटर भवानिपूर कुलकाता में इनके शोरूं के सारे डीटियल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा चाहे तो उनसे कॉंटेक्ट कर सकते है अब इंटरसेप्टर और जीटी इन दोनों का ही तीन अलग अलग वेरियंट्स आता है एक स्टैंडर्ड एक कस्टम और एक क्रोम अन रोड प्राइस लग भग यहाँ पे तीन लाग 17,000 से लेकर तीन लाग 40,000 तक जाता है डिपेंडिंग आप कौन सा यहाँ पर वेरियंट ले अब दोस्तों यहाँ पर 2021 में जैसे कि मैंने आपको बता यहाँ पर टैंक को एक अलग सा कलर में यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर आपको नॉर्मल स्टिकरिंग मिल जाएगा 3D वगरा नहीं मिलेगा यहलो कलर की यहाँ पर ट्रीटमेंट किया गया है और रेड और मेंली यहाँ पर ब्लैक कलर में आपको यह टैंक मिलता है बाकी यहाँ पर अगर हम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो और कोई आपको चेंजेस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा सारे जो इंजिन, सस्पेंशन और बाकी जितने भी सारे फीचर से यह बिलकुल आपको पहले के मुकाबल ही मिलेगा और टूरिंग के लिए एक affordable या फिर अगर आप कहें तो उस segment में अगर देखा जाए तो हाँ comparatively affordable एक twin cylinder bike आपको मिल रहा है from the brand Royal Enfield जिसमें की आप touring कर सकेंगे और थोड़े बहुत city riding भी आप कर पाएंगे दोस्तों यहाँ पे engine के अगर बात करें तो oil cooled parallel twin cylinder fuel injected 648 CC के यहाँ पे engine दिया गया है power आपको मिलेगा 46.8 bhp at 7150 rpm torque आपको मिलेगा 52 newton meters at 5250 rpm अब इसमें 6 speed gear box दिया गया है 1 down 5 up इसकी gear pattern है slipper clutch आता है जो कि बहुत ही अच्छी बात हो steel tubular double cradle frame पर यह गारी बना हुआ है अब इसमें कोई सिर्फ आपको self strategy मिलेगा kickstart नहीं मिलेगा और इसमें सिर्फ आपको side stand आता है main stand इसमें नहीं आता है और दोस्तों यहाँ पे engine compartment भी आप देख पाएंगे अगर पीछे से देखे तो इसमें twin exhaust आता है जो कि पहले से इंडर सेप्टर और GT में आ रहा है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही काफी एक style statement यह दे देता है और दोनों ही जो silencer यह chrome finished है अब यहाँ पे headlamp unit की देखे तो headlamp unit पहले जैसा ही यहाँ पे bulb unit आता है अच्छा होता दोस्तों कि अगर एक यहाँ पे full LED headlamp unit इस segment की गारी में roll and fill दे दिया होता तो indicators की बात करें तो indicators traditional orange color की indicators है और fix type के है और पीछे भी आपको normal bulb type backlamp मिलेगा जो की अगर LED होता तो मेरे ख्याल से अच्छा होता तो handlebar के बीच से एक rod गया है प्रोम टाइप handlebar यहाँ पे दिया गया है switch gear quality बहुत अच्छी है और आपको इसमें सारे necessary switch gears मिल जाएगा slipper clutch मिलेगा और एक comfortable upright position आप इस गारी में इसमें बैट कर चला पाएंगे एक आरामदा एक riding position आपको इसमें मिल जाता है और दोस्तों यहाँ पे straight handlebar का use किया गया है इसकी चाबी आप देख पाएंगे normal सा यहाँ पे key दिया गया है और अगर आप meter console की ओर देखे दोस्तों तो यहाँ पे twin pod meter console दिया गया है जिसमें कि आपको काफी सारा chrome treatment देखने को मिलेगा और इसमें आप speed देख पाएंगे rpm चेक कर पाएं लो इंजिन ओल इंडिकेटर, साइड इंडिकेटर, इंजिन मैल फॉंक्शन लाटर, ABS इंडिकेटर वगर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा तो ओवर आल यहाँ पे plain and simple meter console design दिया गया है इसके बाद अगर दोसो टैंक की ओर देखे तो टैंक में आपको थाई रिस इस अगर कपैसिटी देखे तो 13.7 लिटर्स की टैंक की केपासिटी है इंजिन पर्फॉर्मेंस में कोई भी आपको वाइब्रेशन नहीं महसुस होगा क्यूंकि अप्लीटली वाइब्रेशन फ्री एंजिन है और यहाँ पे सीज्स जो है दो सीज्स भी आडाम दाएखे ब बैक रस्क लगा पाएंगे साइड में आप इंटरसेटर 650 की बैजिंग और लोगो यहाँ पे देख पाएंगे इसके बाद दोस्तों आप देखिए यहाँ पर ट्विन हॉर्ण सेटाप आता है और बड़ा सा ओयल कूलर भी आप यहाँ पर देख पाएंगे डूल होने से इ प्रोइल सील प्रोटेक्ट करता है और पीछे आपको इंवर्टेड ट्विन सस्पेंशन मिलेगा विध गास कैनिस्टर्स तो सस्पेंशन इसकी अच्छी है टायर्स की ओर देखे दोस्तों तो यहाँ पे ट्यूब टाइप टायर्स यूज़ किया गया है स्पोक विल्स के स प्रोटेड यहां प्रोटेड नहीं है और पीछे आपको डिस्क विल्स के जगा इस वाले मॉडल में आपको सीट के टायर्स मिलेगा जो कि मेरे खाल से उतना अच्छा नहीं लगा है कि अगर प्रेली के टायर्स दे दिया होता तो और भी अच्छा होता 202 kg की इसकी टोटल वेट है 174 म का ग्राउंड क्लिरेंस है और यहां पर लगभग आप 22 से लेकर 24 25 km तक माइलेज निकाल पाएंगे अगर आप इक डिसेंट राइडिंग कंडिशन में राइट करते हैं और सिटी और हाइवे मिला के मैं यह एप्रक्सिमेट माइलेज कह रह सहां और तो अच्छी ए लेकिन इसकी जू एफ़ोडबिलीटी है वो थोडा सा इसकी साघ्ज कास्ति का हीजा है तो दोस्तों आपको यह विडियो कैसा लगा यह गाड़ी माइख दोस्तों के साथ 21 अन्य्साइड सेक्ण